इस अजुड़ा हम चैप्टर 4 इसका तैटल रेट रफ के बारे में डिस्कस करने वाले मिनमा कि पहले कि निंगे और हम इसकी इसकी स्ट रही के बारे में य Associate Keep किस तरहिके से एक फेरी वाला एक चुहे दानी बेशने वाला परसन जो है वो एक गुड मैन के रूप में कनवर्ट हो जाता है उस सब के बारे में हमने देखा था तो देखिए यहां पर हमने पेज नंबर पेज नंबर 37 जो है वहां से हमें पढ़ना इसको तो यहां तक हमने डिसकस किया था कि जो फेरी वाला है उस ओल्ड मैन के उस क्रॉफ्टर के जो 30 क्रोफ्टर के नोट है वो अपने पोकेट में थ्रस्ट कर लेता है और डाल लेता है और और आइवे से ना जाकर हाईवे ≃ वाले से ना जाकर कि वह फोरिस्ट के अंदर वाले वह से जाना चाटा है और उस पूरेस्ट में वह तरीके से लाव स्ट हो जाता है और वह सोचता है कि मैं भी आप argument retract या फ्री घूंता है उसमें ड्रेप्ट हो चुका हूँ इस taxi का उसके वहां पर ठक ठक की आवाज सुनाई देती है हैं मरकि अवाज सुनाई देती है जिसके मरे किसी चीज को थंपिंग किया जा रहा हो और जब ऐसा होता है तो के दोरान जो है वो अपनी जितने भी करेज उसमें उती है स्टैमिना होता है उसको कलेक्ट करता है और खड़ा होता है और उसके बाद में जहां से वो साउंड आ रहा था उस direction की तरफ चला जाता है जब वहाँ पहुंचता है उस sound की तरफ तो वह देखता है कि एक factory होती है iron wheel जो होती है और उस factory से ही जैसे hammer से हतोड़े से किसी चीज को पीटा जा रहा हो उसकी sound यनि-ड Sóय बटी आइरन को फिग्लाने की बट्टियां वहाँ जाकर एक भट्टी के पास लेट जाता है जब वहाँ होता है यह कोईंस्यडेंस मानए कि असी दिन फ्रेक्री को मॉमने आता था और जब हो जाता है तो यह coincidence मानिए कि उसी दिन उस factory का जो मालिक और जब वहां आता है तो उसी दोरान जो है उस भट्टी से वह फ्लैम्स जो है जो लपटे है वह उसके फेस पर गरती है और जो आइरन मास्टर है फैक्टरी का मालिक है वह उसे अपना उससे फ्रैटर है और वह उससे क इसालत में कैसे मेरे साथ मेरे घर उसके बाद में वो उससे मना कर देता नहीं मैं तुम्हारे घरी नहीं चल सकता प्र उसके बाद आगे की बात को स्वंप्लेइन करते हुए वह पहता हैbased सब्सक्राइब करना चाहिए लुकिंग क्वाइट अलाम यानि बहुत ज्यादा पूरी तरीके से कंप्लिटली वह अलान नजर आता है चोकना नजर आता है कि नहीं मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकता ही थोट ऑफ तर्टी क्रोनर की याद आती है जो उसने अपने पॉकेट में चोरी करके डाल रखे थे तो गो अप टू दा मैनर हाउस वुड बी लाइक फोविंग हिंसेफ बॉलांटरी इन्टू दै लॉजिं, अब देखेए व्यूलंटरी है ने विलिंग से, अपनी इच्छा से, अगर मैं इस मैनर के घर चला गया, इस बड़े व्यथ्टी के घर, इस वैलदी व्यथ्टी के घर यागि सामंत के घर में चला गया, तो अपने आपको तो एक लॉइन की डैन में डालना शेर की गुफा में डालने की बराबर में लिए यह होगा की ओनली वांटेड़ चांस टूसलिप फियर इन दफोल वह चाहता है कि सिर्फ मुझे एक चांस मिल जाए यहां इस लोहे की भट्टी के पास इस फरनेस के फरनेस में मैं रहूं एक सिर्फ एक रात के लिए वह वहां शेल्टर लेना चाहता है और इसके बाद जितना जैसे ही पॉसिबल होगा बिना किसी को बिना किसी को दिखे हुए इंटर जैसे मैं ने इंटर किया था उसी तरीके से मैं यहां से निकल जाऊंगा और आयरन मास्टर ने यह अनुमान लग क्यों कि उसने फटे पुराने रैक्स पहन रखे थे उसके जो कपड़े थे वह चिथडों के रूप में थे इसी वज़े से वो सोता है कि सायद ही अपने आपको डिस्टर फील कर रहा होगा कि मैं इसके साथ जाऊंगा इस मैनर की घर और मैंने कपड़े इतने रैक्स हैं प कि प्लीज ऐसा मत सोचो that I have such a fine home कि मेरे पास एक बहुत अच्छा घर है that you cannot show yourself there और तुम्हें वहां मेरे घर में किसी और को अपने आपको दिखाना होगा यानि तुम किसी और के सामने अपने आपको रिप्रेजेंट करोगे ऐसा मत सोचो Elizabeth is dead as you may already have heard Elizabeth iron master iron master की wife ती उसके बारे बताता है कि Elizabeth की पहले ही death हो चुकी है जैसा कि तुमने पहले सुना होगा my boys are abroad मेरे जो मेरे जो लड़के हैं boys जो हैं वो abroad में हैं विदेश चले गए हैं and there is no one at home except my oldest daughter and myself मेरे और मेरी बड़ी बेटी के अलावा मेरे घर में तीसरा कोई और मेंबर नहीं है we were just saying that it was too bad we didn't have any company for Christmas अब आइरन मास्टर उसे बताता है उस पैडलर को कि हम बस इसी बात पर बात कर रहे थे मैं और मेरी डोटर की इस Christmas का जो festival है यह Christmas Eve जो है 25th December का यह जो डे है जो कि एक festival के रूप में celebrate किया दाता है Christians में उस डे पर हमें company देने वाला हम दोनों को company देने वाला कोई तीसरा परसन हमारे बीज नहीं है हम इसी बात पर बात कर रहे थे now come along with me अब चलो मेरे साथ and help us make the Christmas food disappear a little faster अब जो Christmas के festival पे जो मिठाईयां बनेंगी जो sweets बनेंगी उन्हें खाने में जल्दी से खाने में हमारी help करो इस तरह आईरन मास्टर उ लेकिन तो अजनभी था जो फेरी वाला था वो कहता है नहीं मैं तुम्हारे साथ नहीं चलूँगा and no नहीं and again no दुबारा कहता है नहीं मैं बिलकुल तुम्हारे साथ जाने वाला नहीं हूँ and the Iron Master शा आईरन मास्टर नी ये बात देखी that he must give in यानि उसे अब जुख जान you tonight stands on she said to the master blacksmith and turn on his hill अब देखिए वहां जो उस फैक्टरी में जो राम्स जो आईरन वर्क फैक्टरी है वहां पर जो जो वरकर था जो master blacksmith था यानि जो वरकर्स होते हैं उनका जो लीडर था master blacksmith उसकी तरफ जिसका नाम था Stan Jones उसकी तरफ वो होता है अपने hills पर और उसको कहता है कि ऐसा लगता है कि Captain Wons ठाले जो मेरा ये फ्रेंड है ये आज रात तुम्हारे साथ ही रुखना चाहता है मेरे साथ नहीं जाना चाहता है but he laughed to himself as he went away फिर जो iron master है वो वहाँ से चला जाता है और हस्ता है अपने आपके उपर and the blacksmith who knew him blacksmith जो की जो workers थे उस factory में उसका जो लीडर था वो जो blacksmith था वो जानता है अपने मालिक को iron master को कि उसकी हसी का वास्ता में क्या मतलब था understand very well that वो ये बात अच्छी तरह समझता है that he had not said his last word यानि उसने मतलब ये उसने उसके last word नहीं है कि मैं जा रहा हूं ये उसके last word नहीं है अब वो ऐसे मानने वाला नहीं है यानि ये जो words है जो उसने कहे है क्या मुझे चले जाना चाहिए मुझे तुमसे request नहीं करना चाहिए कि आज रात ये तुम्हारे साथ ही यानि आधा एक घंटा भी नहीं हुआ था बीफोर दा हर्ड दा साउंड और फिर कैरी जो है गारी जो है कार्ट जो है उसके विल्स के चलने का जो साउंड है वो उन्हें सुनाई देता है आउट साइड दफोर उस भटी से बाहर यानि उस फैक्टरी से बाहर जो है यू गैस केम इन फिर नया महमान अंदर आता है बड़ इस ताइम वह नोग आइरन मास्टर लेकिन इस टाइम वह आइरन मास्टर नहीं था यह एड़ सेंट इस डॉटर उस आइरन मास्टर ने अपनी डोटर को भेजा था एपरेंटली होपिंग एट और वह एपरेंटली कम राउंड यानि किसी को भी राजी कर लेना किसी को भी मना लेना तुरंट तो कहता है कि आइरन मास्टर जो है यह बात मानता था और वह यह बात एक्सपेक्ट करता है क्लियरली बिल्कुल कि उसकी जो डोटर है उसके पास बैटर पावर ऑफ पर्स्वेशन है यानि किसी क भी राजी कर लेना या मना लेने की कला उससे ज्यादा है ऐसा आयरन मास्टर मानता था इसलिए वो अपने डोटर को वहां उस फैक्ट्री में भीज़ता है जो आएरन अट्ला विल्यम संथी उसकी जो डोटर थी वह इंटर करती है अंदर फैक्ट्री में फॉलओड बाई-ब एक पर्सनल सर्वेंट उसकी साथ होता है केरिंग ओन इस आहम एक बड़ा सा मकमल का कोट जो है फर का कोट है वो उस सर्वेंट ने अपने हाथ पर रख रखा है जो इतनी ज्यादा ब्यूटिफुल नहीं थी बट सीम्ड मॉडेस्ट एंड कॉइट साही लेकिन काफी शर्मिली और बिल्कुल से मॉडेस्ट या नहीं पोलाइट वाली नजर आ रही थी पोलाइटनेस वाली इन फोर्ज एवरीटिंग वाज जस्ट एज एड बीन अलियर इ जैसा कि पहली वाली इवनिंग को सब कुछ जो फैक्टरी में था सेम वैसा ही अब भी ऐनी वैसा ही माहूल था वैसे ही सारे वरकर्स अपना काम कर रहे थे वैसे ही आयरन को मेल्ट करवाने का काम किया जा रहा था जो मास्टर ब्लेक्समिट एंड इस अपरेंटी शेट ऑन देयर बैंच जो मास्टर ब्लैक स्मित था वो और उसका जो हैल पर था अपरेंटिस था वो अभी अपनी बैंच पर बैठे हुए थे और आइरन और चारकोल जो है उसको फर्नेस में उस भटी में डाले जा रहे थे और उसकी जो चमक है ब्राइटनेस है वहां फैली हुई थी जो लप्ते हैं जो फ्लैम्स है उस आइरन की वहां फैली हुई थी देल स्ट्रेंजर हैड इंसेल्फ आउट ओंड़ फ्लोर और फेरी वाला था जो अजनभी था उसने अपने आपको फर्स पर मतार्फ पर लेटा हुआ था वहां उस फ्रेक्टरी में और अपने सर के नीच पिलो की तरह यूज कर रखा था एंड़ी हैट पूल डाउन और हीज आइज और उसकी आखों के उपर उसकी हैट थी वह फैली हुई थी यानि आखों को उसने उस हैट से कवर कर रखा था एस सुन एज यंग गर्ल कोट साइट ओं जैसे ही उस यंग गर्ल ने उसकी तरफ देखा यानि जैसे ही उसने उस फैरी वाले की तरफ देखा सी वेंट अप है उस फैरी वाले के पास गई एंड लिफ्टेड हैट सबसे पहले उसने उसकी टॉपी को उठाया दा मैं वोज इविडेंट इविडेंट ली यूज टू स्लिपिंग विद बन आई ओपन और जो यह जो मैं था यह जो फैरी वाला या पैडलर वहां लेटा हुआ था उसने स्पस्ट रूफ से क्लियरली अपनी एक आँख को खोलते हुए उसकी तरफ देखा यह जंप अपरफ्ट ली वहां से उचला या जंप उसने किया एंड सिंब टूबी क्वाइट फ्राइटन वह बिल्कुल से डरा हुआ प्रतीत होने लगा कि जैसे बहुत ज़्यादा डर गया हो अचानक सटनली ऐसा उसे फीर हुआ फिर वह कहती है एल्ला विलियम सन उससे कि माइन इम इस एल्ला विलियम सन सैट दा यंग गल उस गर्ल ने कहा माइफादर के एम होम मेरे पिता जी घर आए और उन्होंने मुझे बताया और यू वांटे तो स्लीप यह इन दा फोल्स तुनाइट की आज रात तुम इस पोल्स में या फिर इस लोहे की भट्टियों वाली इस जगह पर या इस फैक्टरी में तुम सोना चाते हो ऐसा उन्होंने मुझे बताया और या आस्ट पर कुम एंड ब्रिंग यू होम तुएस फिर मैंने उन से यहां आने की फैक्टरी में आने की पर्मिशन ली अपने फादर से और यह कहा कि मैं तुम्हें हमारे घर हमारे साथ लेकमन हमारे घर पे लेकर आजाओंगी ऐसा मैंने अपने पादर से कहा I am so sorry Captain फिर वो जो एडला ह है उससे कहती है फेरी वाले से कैप्टन मैं काफी दुखी हूं sorry हूं that you have having you are having such a hard time कि तुम्हें इदने बुरे टाइम से घुजरना पढ़ रहा है है वी आइस है मतलब उसकी जो बड़ी बड़ी आँखे थी उसमें मतलब ऐसा लग रहा था जिसे डिप फिलिंग्स या अफेक्शन की फिलिंग्स उसमें थी वो उसके उससे उनकी उसकी तरफ देखी and then she noticed that the man was afraid फिर एडला वीलिम्स ने यह नोटिस किया कि वो जो मैं था जो फेरी वाला था वो काफी ड़ा हुआ था आइधर ही स्टोलन सम्थिंग और ऐसे ड़ा हुआ था जैसे या तो किसी ने उसने किसी का मनी को स्टोलन कर लिया हो चुरा लिया हो या फिर वो जेल से मतलब भाग कर आया हो ऐसा प्रतीत हो रहा था शी थोट उसने सोचा and added quickly और तुरंत उसने उससे कहा you may be sure captain that you will be allowed to leave us just as freely as you can यानि फिर दो एल्ला विलियम सन है उससे कहती है फेरी वाले से की captain तुम मेरी बात पर विश्वास करो तुम अपने आप में शोर हो जाओ कि आज जितना free होकर तुम इस factory में यहां इस furnace के पास बैट लेटे हो उतना ही free हम तुम्हें कर देंगे सिर्फ Christmas की जो इव है Christmas की जो इवनिंग है इस दोरान तुम हमारे साथ है रुख जाओ मैं तुमसे ऐसा promise करती हूं ऐसा अपने आपको शोर कर लो तुम captain she shared this in such a friendly manner उसने यह जो बात है वह इतने friendly manner में उस पैडलर से कही that the red trap paddler must have felt confidence in her कि red trap जो था red rapper जो था फेरी वाला जात हुआ उसको उसकी बात पर तुरंत confidence हो गया कि विश्वास हो गया उसे उसकी बात पर believe हो गया कि ठीक है मैं तुम्हारे साथ चलूँगा it would never have occurred to me that you would bother with me yourself miss he said I will come at once i love a paz zawsze अगे की line में वो कहता थयो ile Williamson को कहता है मैं नहीं चाहता मैं ऐसा कभी नहीं चाहता कि मेरी वजश्य से तुम इतनी परिशान मेरी वज़य से तुम इतनी परिशान हो बदर ओ एसा मैं कभी नहीं चाहता हूँ अभी मैं तुरंत तुम्हारे साथ चलूंगा फर कोट जो मखवल वाला कोट था फर कोट था उसको उसने असप्ट किया विच देवैलेट हैंडेड हिम विदे डिप बो और जो वैलेट जो था उसके साथ जो परसनल सर्वेंट था वह उसने क्या जो पठे पुराने चिथड़ों के रूप में उसने जो कपड़े पहन रखे ते डर्टी क्लोस पहन रखेते उनके उपर उस फर कोट पो उसने तुरंत खीचा और पहन लिया एंड फोलोड़ दा यंग लेडी आउट ऑट अब जैरी फिर वह उस फैक्टरी में से होते कि छो का कफी एस्टोनिज ता स्टंड था सर्प्राइज य त KP देखे बिना ही एक घ्रफ देखे पी कि तरफ पिछे चल दिया कि धारी की तरफ विशा लिए ईडर करके तो तो जाने मेंग हास मेन फोर वोर्डंग खेए लेकिस वही ते Caesar ही जैसेर वह तो केरी पर राइड करके बैठ करके उस गाड़ी पर बैठ करके मैनर नहीं के घर पहुचा उस आइरन मास्टर के घर पहुचा तो उसे ऐसाव जैसे कि कुछ पूरी फिलिंग्ज-ईविल फिलिंग्स उसके मारिड में आती इनिस्ट की आसंग को उसे उती है डाउट होते हैं कि क्यों मैंने वो जो मनी थी जो डेविल जो था यो 30 क्रोनर के नोट जो है वो उसे डेविल की तरह नज़र आते हैं एक राक्षस की तरह या जाइंट की तरह नज़र आते हैं कि वो डेविल की तरह या वो देत्याकार जो 30 क्रोनर के नोट थे मैंने क्यों चुछाए उस मैं के उस old man के now I am sitting in the trap अब मैं इस जाल में बैठा हुआ हूँ and will never get out of it और इस जाल से इस चुह दाने से मैं कभी बाहर नहीं निकल पाऊँगा वो कहने का मतलब है मैं भी यह जो वर्ड के इनके लालच में इनके बैठेड में की तरफ मैं टेंपर्टेड हो चुका हूँ और मैं इसमें बुरी तरह है इससे बाहर निकलने वाला नहीं हूँ और अगले दिन जो था क्रिश्मिस आजाता है 25 दिसम्बर होता है and when the iron master came into the dining room for breakfast फिर जो फिर वो जो है iron master जो है वो वो सायद परहपस जो है वो सोचता है काफी satisfaction अपने आप में contentment feel करता है satisfaction feel करता है अपने आप में संतुष्टी feel करता है कि जो उसका जो old regimental comrade था आखिरकार वो मेरे मुझे मिल ही गया run across है नहीं मिल जाना वो मुझे संयोग से मिल ही गया जिसकी की मैंने कभी उमीद नहीं करें थी expect नहीं किया था first of all we must see to it that he gets a little flash on his bones he said to his daughter who was busy at the table काने का मतलब है कि जो iron master था था dining room में breakfast कर रहा था और वो क्यासा था जो अपनी जो busy at the table iron master जो था वो हट्टा कट्टा था और वो काफी healthy था और वो dining table पर बैट का breakfast कर रहा था तो वो अपनी डोटर को बताते हुए कहता है इशारा करते हुए कि सबसे पहले तो हमें यह देखना है कि यह जो iron master यह जो फेरी वाला है इसकी जो यह बॉन्स है जो दूबली पतली हड़ियां है इनके ऊपर थोड़ा flash आजाए थोड़ा मास आजाए या थोड़ा मोटापा इस पर आजाए तो सबसे पहले इसकी जो दूबली पतली हड़ियां है इन्हें हमें करना है यह हमें ध्यान रखना चाहिए एन देन वी मस्ट सी एक गाइस तू दू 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 आजए इसके बारे में सोचेंगे इन इसको फोई दूसरा चॉब दिला देंगे मादब चुहे दानी जो बेचता है एक जगह से दूसरी जगह डूर तूड इसको हम इस काम को चुड़वा कर इसे दूसरा वर् गंवे एस बेर लिच जो विलीमस के यह देखो कि अजीर भात एक कि परिस्थितियां शौंसेंस जो है कि टीनी बूरी तरीके से अफेक्टे और यह ज़ा सकती है गया च्था मतब कैसे हालात हो सकते हैं किसी कंडिशन सुसरती है last night I didn't think that there was anything about him to show that he had once been an educated man फिर वो जो girl है Eldra Williamson है वो कहती है कि पिछले रात जब मैं उचे वहाँ लेने गई थी तो मुझे इस बात पर बिलीव ही नहीं हो रहा था किसी भी एंगल से कि ये कोई एक educated man होगा या नहीं होगा ये एक educated man है ऐसा मुझे बिलीव ही नहीं हो रहा था यू मस्ट है पैसेंस माई लीटल गर्ल सेड़ फादर आइरन मास्टर है उसने कहा कि मेरी थोटी प्यारी बच्ची तुम थोड़ा पैसेंस रखो अपने आप में एस सून आइज ही गेट्स क्लीन अंड्रेस्ट अप जैसे ही वह बिल्कुल साफ सुत्रा हो जाएगा और न्यू क्लोफिंग पहन लेगा नई कपड़े पहन लेगा यू विल सी सम्थिंग डिफ्रेंट तो तुम्हें बहुत अलग लगेगा लास्ट नाइट ही वोज नैच क्लोफ अगे की लाइन में आईरन मास्टर से कहता है अपने टोटर से सी था है वह व्यक्ति हो न्यूश्व को नहीं रखेंटे करने की पड़े प को ये इसके इसके मैनर्सstone को दिखाई दे रहे थे just as he said this the door opened जैसा ही उसने ये बात कही उतने में ही दरवाजा खुला and the stranger entered फिर उस अजनभी ने उस फेरी वाले ने अंदर इंटर किया yes now he was truly clean and well dressed हाँ अब देखो ये बिल्कुल साफ सुत्रा और इसने नए कपड़े पहन रखे हैं the valet had बाते ही जो पर्सनल सर्वेंट था उसने उसे नहिलाया बात करवाया but his hair उसके बाल कटकी है and saved him उसके saving करी moreover he was dressed in a good looking suit of clothes which belong to the iron master और iron master के जो suit थे suit clothing जो थी उसके जो suit थे वो उसने उसे पहनने को दे दिये थे और वो काफी अच्छी good looking वो दे रहा था उन फ्लोस में he wore a white shirt उसने a white shirt पहनी थी और स्टार्ज कोलर और स्टार्ज वाली कोलर यानि कलप लगी हुए जो कोलर होती है वो पहनी थी और वोल सूज और लंबे सूज पहने हुए थे but although his guest was now so well groomed अब जो उसका जो दोस्त था या जो फ्रेंट जो था फैरी वाला था जो था काफी सजा धजा हुआ एक दूले की तरह है नजर आ रहा था उन फ्लोस में अपने फ्रैंड को देखा आयरन मास्टर जो है वो खुश नहीं होता है प्लीज नहीं होता है लोग डैट हिम उसकी तरफ देखता है विद पकड़ ब्रो होए और इनमें थोड़ी सल्वते डालते हुए रिंकल्ड करते हुए वो उसके तरफ देखता है और यह बात समझना बिल्कुर इजी थी डैट वैंड वी हैड वी ही सीन अस्टेंज फैलो इंद अंसर्टें रफ्लेक्शन फॉम दफरनेस अनि फरनेस अनि जो लोहे की भट अनि फ्लेम्स की लप्टो की वज़े से ही उसे गलती कर दी थी मिस्टेक कर दी थी बट डैट नौ लेकिन अब बैन ही स्टोड देयर इन बोड डेलाइट जब अब दिन की रोशनी में वह उसके सामने खड़ा था इट वोज इंपोसिबल तो मिस्टेक इंपोर एन ओल एक् मास्टर का उसके बारे उसको पहचानने में मिस्टेक करना बिल्कुल इंपोसिवल था वोट डज दिस मीन ही थंडर्ड गुसे से बोलता है आयरन मास्टर उसे देखते ही इन सब का क्या मतलब है इस्टेंजर मैंड नो अटेम्ड टू डिसी डिसीमुलेट का मतलब होता है किसी को धोका देना कि जो अजनबी था उसका उसका कोई मतलब ने को वो किसी को धोका देना नहीं चाता था ही सथा इड़िंस ंसने तूरं भेंट कर ने अनि जो यह जो आइरन मास्टर सुरी यह जो पैडलर जो था फैरी वाला उस घर में आ गया था और उसका परदा फाश हो गया था ऐसा प्रतीद उसे होता है और यह बात जो पैडलर है वो समझ जाता है स्रीमान इसमें मेरी कोई गलती नहीं थी आई नेवर प्रिटेंड तो वी एनिफिंग बते पूर टेडर टेडर एक गरीब व्यापारी चुहेदानी बेजने के काम के अलावा मैंने कभी अपने आप को दूसरा दूसरी फों में नहीं दिखाया है कि मुझे यहीं इस भटी में रहने दिया जाए सिर्फ मुझे एक रात की श्रण चाहिए लेकिन मैंने तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा है मैंने तुम्हारे साथ कुछ गलत नहीं किया है अगर तुम पुरा नमानों तुम मैं अपने पुराने उन फटे पुराने कपड़ों को वापस पहन लूँ और यहां से चला जाओ लेल सैड़ान मस्टर ने कहा हैजिटेटिंगे लिटें थोड़े हीच की चाहट करते हो अच्छा इसका मतलब तो तुम ज़दा ओनेस्ट तुम इमानदार भी नहीं हो यह मस्ट एडमिट देट तुम्हें यह बात स्विकार करने चाहिए और आई शुड़ नोट भी सर्प्राइज मैं आश्च्छ यह नहीं होगा इस तुम्हें नहीं होगा इस मैं इस मामले में शैरिफ का मतलब होता है एन ओफिसर जो है अधिक ट्रैंप है जो वेगाबॉंड है जो फेरी वाला है वो थोड़ास एक स्टेप आगे की तरफ लेता है और इस अपनी मुठी से अपनी फिस्ट से टेबल पर इस तरह किसे मारता है कि यह क्या हो गया मेरी जो असलेत थी मेरी जो रियलिटी थी वह सब के सामने आ चुकी है अब की जो चीजें है वो कैसे चेंज होती है नहीं मैं तुम्हें बताने जा रहा हूं चीजों के वारे में वो कहता है आइरन मास्टर से कहता है यह जो पूरी दुनिया है वो कुछ नहीं है सिर्फ एक बड़ी सी चुहेदाने एक ग्रैट्रैप है जो बड़ी जो कि तुम्हें करी जाती है इस वर्ड के द्वारा वो कुछ नहीं है बट सिर्फ चीज रिंस का मतलब होता है अपर लेयर जो होती है जो सिर्फ पनीर की चीज की उपरी लेयर है एंड बाइट्स पॉर्क और बाइट्स नहीं है जो है उसके बाइट्स हैं और कुछ नहीं है सेट आउट टू ब्रैग पूर फैलों इंटू ट्रबल और इसी वज़से इन सारी चीजों की वज़से ही तुमने एक गरीब व्यक्ति को क्या कर दिया इंटू परेशानी में मुझे तुम अपने साथ ले आयों और तुमने क्या कर दिया मुझे बूरा बना दिया है और मुझे भी इस जाल में फसा दिया है एंड इस सेरिफ कंस नाओ यदि अधिकारी आजाए ऑफिसर आजाएगा एंड लॉक्स मी अप और इस दैन यू और मुझे पकड़ कर ले ज जब तुम खुद एक बड़े से पीश ओफ फॉर्क में यानि पिग मीट का दे बड़ा सा पीश है उसमें फस जाओगे एंड यू विल गेट ओट इन ट्रैप और फिर तुम इस जाल में हमेशा के लिए पकड़े जाओगे आईरन मास्टर बिगंट तू लाफ जब पैडलर वाला या फेरी वाला इससरे की बात आईरन मास्टर से खहता है तो आईरन मास्टर जो है वु हश्ना सुरू कर देता है कि देट वस नोट सो बैडली से साइड माई गुड फैलो कि मेरे प्यारे दोस्त ऐसा इतना बूरे दिन मेरे नहीं आने वाले हैं परहपस वी शूट लेट अन्यों इन क्रिश्मिस या निए जो क्रिश्मिस का फेस्टिवल है या जो इवनिंग है इस तिन पर तो हम इस ओफिसर को अकेला ठोड़ देते हैं बट नौ एनि इस ओफिसर की बाद छोड़ो यानि 25 दिसमबर की इव तक इस फेस्टिवल तक बट नौ गट आउट ओफियर आज फास्ट एज यू यह लेकिन मेरी बात सुनो कि अब उसके बाद तुम इतनी जल्दी यानि क्रिश्मिस की बाद चोड़ो या उस सेरिफ की ऑफिसर की बाद चोड़ो लेकिन अब जितनी जल्दी हो सके तुम यहां से रवाना हो जाओ यह बा इसे कहती है आइन मास्टर की डोकर उसे कहती है आइधिंग आउट तो स्टे विद तुनाइट तुड़ी कम से कम 25 दिसम्बर का यह त्योहार का यह फेस्टिवल का दिन इस फेस्टिवल के दिन तो इसे हमारे साथ रूप ही जाना चाहिए मैं ऐसा सोचते हूं I don't want him to go मैं नहीं चाहते कि यह 25 दिसम्बर जो क्रिश्मिस इव है इस पर हमारे से दूप चला जाए और विद यह जाती है उरती है और दर्वाजा जो है डोर सुह है उसे क्लोज कर देती है what in the world are you doing said the father father जो है वो से कहते हैं आयन मास्टर अपनी डोटर से कहता है कि what in the world are you doing तुम क्या कर रही हो यह तुम यह सब कुछ क्यों कर रही हो जो डोटर स्टोड देयर क्वाइट एंबरेस्ट तो डोटर है जो एला विलियम सन है वहां बिल्कुल से परेशान या डिस्ट जो गए यह सी हैल फैल्ट सो है यानि आस उबह उसने कितनी है पी फिल किया था अपने आपको वैन सी थाट हाव होम लाइक एंड क्रिश्मरी प्रिश्मस टीशी वोग तुम एक तिंस पूर हंगरी रहेच पूर नी गरीब सा बैचारा हंगरी यानी भूका रहेच यह जो बैकती है जो पूर है गरीब है भूका है इसको इसके बारे में जानकर वो कितना यानि कितना परीचित होम लाइक घर के मेंबर की तरह उसे लगा था और क्रिश्मस का एक गिफ्ट सा उसे लगा था कि इस फेस्टिवल पर वो कितनी अच्छी प्यारी प्यारी चीजें इस पूर हैंगरी रह्च के लिए बनाएंगी उसे कितना यह फील करके उसे कितना अच्छा लगा था सी कुट नोट गैट अवे फ्रूम दा आइडिया ओल एट वेंस इस आइडिया को इन आइडिया को एक मिनट में तुरंत नहीं छोड़ देना चाहते थी यानि उन आइडियाज को मतलब रियालिटी में लाना चाहते थी उसके वास्तम में उस क्रिश्मिस के फेस्टिवल पर कुछ अच्छा मनाने वाली थी और इसी वजह से जो यह जो पुराना वेगा बोंड था उसको उस यह जो आएंड इस इस ट्रेंजर हीर सैड़ यंग जो अपने फादर से कहते हैं मैं सोच रही हूं कि इस अजनभी को इस पहरी वाले को अपने यहां रुक जाना चाहिए ही वाक्स एंड वोक्स दे वोल यूर्स लॉंग अब देखिए वह एल्ला वीलियम साना वो कहती है क पर चलता है and there is probably not a single place in the whole country और इस पूरी वोर्ड में पूरे कंट्री में एक सिंगल जगह भी ऐसी नहीं है सायद वेयर ही इस वैलकम जहां कि इसका वैलकम किया जाता है and can feel at home और घर की तरह इसके साथ किया जाता हो ऐसी कोई भी जगह इस पूरे कंट्री में कहीं नहीं है when you are he returns he is chased away और जहां कहीं वो जाता है इसे घर से बाहर भगा दिया जाता है दर्वाजा ही नहीं खूला जाता है घर सी भगा दिया जाता है always he is afraid of being arrested और हमेशा इसे डर रहता है जैसे कि इसे किसी के द्वारा अरेस्ट कर लिया जाएगा and cross examined और उसे question पूछे जाएंगे इसे मतलब investigation किया जाएगा यह इसे question पूछे जाएंगे इसे arrest कर लिया जाएगा ऐसा एक afraid या डर इसमें रहता है I should like to have him enjoy a day of peace with us here just one in the whole year आगे की बात में वो कहती है कि पूरे साल में सिर्फ एक दिन 25th की यह जो शाम है Christmas Eve है यह मैं आप से मानती हूं सिर्फ यह एक दिन इसे enjoy करने के लिए दे दो यानि इसे यहीं रहने दो 25th December की जो रहत है या यह जो फेस्टिवल है इस फेस्टिवल तक इसे यहीं रहने दो आइरन मास्टर मंबल सम्थिंगी इस बर्ड आइरन मास्टर अपनी दाड़ी को इस तरह करते हुए मतलब थोड़ा मैश करते हुए फिर मंबल नहीं बड़ बढ़ाता है अपने आप में फिकता है की कुड़न्ट ब्रिंग हिमसेर्फ लेकिन अपनी जो डॉटर थी उसकी पाता उसके अगेंस्ट भी नहीं जा पाता है फिर वो आगे कहती है एडला विलियम सरो ने फादर से कहती है कंटीनियू रखती है नहीं संदे है नो डाउट कि यह एक गलती थी मिस्टेक थी बट ओल एनीवे लेकिन कोई बात नहीं आई डोंट थिंग वी आउट टूट कोई बात नहीं है गलती थी मिस्टेक थी लेकिन फिर भी कोई ऐसा वेक्ती जिसे हमने क्रिस्मिस की इव पर इन्वाइट किया हो आने के लिए कहा हो हमारे साथ उसे हम घर से बाहर निकाल दे उस फेस्टिवल से पहले यह तो बात बुरी है यह अच्छी बात नहीं है और वी हैव प्रोमिस्ट सिर और जिसके साथ मीस के खुशी बातने का हमने फ्रोमिस किया हो उसको हम क्रिस्मिस के पहले ही घर से पाहर निकाल दी अच्ही बात नहीं है ईंजी प्र ocup ढर सômबकी प्रिशं रख शेड़न कर देतीं हो एक पागिशच बिख ज्यादाUp पिए अउ करता हूं कि तुम्हें पस्ताना नहीं पड़े इसके लिए यहां रात को तुम रोकोगी इसके लिए तुम्हें पस्ताना नहीं पड़े यह बात ध्यान रखना तुक दे स्ट्रेंजर बाइदा हैं एंड लेड लेड ले जाती है और उसे टेबल पर बिठा देती है कि तुम यहां टेबल पर बैठ जाओ ना उसे डाउन एंड इट सी सेट वह कहती है अब बैठो और खाओ तोर सी कुड सी देट हर फाद पादर हैं den लूसके गाति आगए उसकी बात मान चुके या उसकी बात कि अगखी आगे जिद के पूदी तो फूड और वह खना खने लगा टाइम आफ्टर टाइम लोग्ड एट यंग गर्ड बार वो वह ग्ला विल्यम संथी उसकी तरफ वह देख रहा था who had interceded for him interceded वही किसी पर दया दिखाना kindness चूपना जिसने कि उसके लिए दया दिखाये थी kindness चूपना था वह उस गर्ल की तरफ देख रहा था why had she done it वो सोचता है question करता है अपने आपसे फेरी वाला वो ये सब कुछ क्यों किया उसने इस लड़की ने इस गर्ल ने ऐसा क्यों किया what put the crazy idea यानि इसके पीछे कौन सा doubtful idea है क्या suspect चल रहा है क्या doubt है इसके पीछे यानि क्या scheme है उसकी उसने ऐसा क्यों किया वो ऐसा क्यों चाहती है कि मैं उसके यहां रुखूं after that इसके बाद Christmas Eve at Ram's the past just as it always had और उसके बाद Christmas की रात है वो गुजर जाती है शाम गुजर जाती है ठीक वैसे ही जैसे कि हर साल गुजरती है the stranger did not cause any trouble जो अजनभी है जो एड़ेटरेप है वो किसी प्रकार का कोई परेशानी नहीं करता है because he had did nothing but sleep क्योंकि उसने कुछ नहीं किया सिर्फ वो सोया रहा उसके अलागा कोई परेशानी कोई ट्रबल उसने नहीं किया सिर्फ उसने खाया और सोया the whole whole noon he lay on the sofa in one of the guest room guest room का जो एक sofa था उसके उपर वो पूरी दोपरेश सोया रहा and slept at one stretch और वो भी सिर्फ एक तरफ ही एक ही साइड लेट कर at noon दोपरेश को तब वोग हीम अप दोपरेश को उन्हों ने आइरन मास्टर और उसकी डॉर्टर ने उसे उठाया so that he could have his share of his good christmas fair